हेलो फ्रेंड्स, आज हम fungi का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं Dictyostelium. तो Dictyostelium का classification, life cycle and reproduction आज हम पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में Dictyostelium belongs to the phylum Dictyo Dictyosteliomycota. तो जो Dictyostelium है वो डिक्टियोस्टेलियोमाइकोटा से रिलेट करता है, उसका फाइलम है। They are commonly known as a cellular slime moulds. तो इसे सेलुलर स्लाइम मोल्ड्स के नाम से जाना जाता है, कहा जाता है। हैबिटेट है इसका, मतलब ये कहाँ पर पाया जाता है, टेरेस्ट्रियल है, ये भूमि पर पाया जाता है, मॉइस्ट है, नमी में पाया जाता है, डेकिंग वेजिटेशन मतलब मतलब ये सड़ी हुई चीज़ों पर पाया जाता है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन का मोड है हेटरोट्रॉफिक इंगेस्टिव, तो ये हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन इसमें पाया जाता है। दे आर अनडुलियोपोडिया, तो इसमें नो फ्लैजिला, मतलब इसमें फ्लैजिला नहीं पाया जाता, फ्लैजिला इसमें एबसेंट होता है। The mode of reproduction is Dictyostelium are, तो इसका जो मोड है reproduction का वो देख लेते हैं। तो इसमें सेक्सुअल reproduction प्रेजेंट होता है, एसेक्सुअल reproduction प्रेजेंट होता है और वेजिटेटिव, मतलब तीनों टाइप के reproduction इसमें पाए जाते हैं। तो फर्स्ट है सेक्सुअल reproduction जो कि मैक्रोसिस्ट के द्वारा होता है, और एसेक्सुअल reproduction होता है मतलब ये होता है अलैंगिक प्रजनन। अलैंगिक प्रजनन स्पोर्स के द्वारा होता है, लैंगिक प्रजनन मैक्रोसिस्ट के द्वारा होता है। और जो वेजिटेटिव reproduction है by mitotic division of unicellular organism, तो माइटोटिक डिवीजन के द्वारा जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके माइटोटिक डिवीजन के द्वारा होता है। Vegetative Myxamoeba stage free living unicellular form and vegetative growth but mitotic division, इसमें वेजिटेटिव ग्रोथ होती है बट इसमें माइटोटिक डिवीज़न पाया जाता है। इस टाइप से ये sexual reproduction, asexual reproduction and vegetative reproduction इसमें पाया जाता है, जो कि आपको आगे मैं डिटेल में बताऊंगी। तो Dictyostelium is a genus of single and multi celled eukaryotic. तो जो Dictyostelium है वो मल्टी सेल सेल्ड होता है, यूकैरियोटिक होता है, फैगोट्रॉफिक है, बैक्टीरियोबोरस है, बैक्टीरियोबोर्स है। Though they are Protista and in no way fungal, they traditionally are known as the slime moulds. इसे हम स्लाइम मोल्ड्स के नाम से जानते हैं। जो Dictyostelium है उसे स्लाइम मोल्ड्स कहा जाता है। तो जो Dictyostelium है वो डिस्कोडियम मिट्टी में रहने वाली एक प्रजाति है, ये मिट्टी में रहता है, अमीबा जाति से संबंधित है। एमीबोजोआ इंफ्राफाइलम माइसेटेजोआ। आमतौर पर ये जो ये कीचड़ मोल्ड के रूप में जाना जाता है, मतलब ये कीचड़ में पाया जाता है। डिस्कोडम एक यूकैरियोट है, एक यूकैरियोटिक है।
जो एक कोशिकीय अमीबा के संग्रह से एक बहुकोशिकीय स्लग में और फिर अपने जीवन काल के भीतर एक फलदायक शरीर में परिवर्तित हो जाता है। मतलब इसमें यूनि, ये एक यूनिसेलुलर हो जाता है। इसके अनूठे अलैंगिक जीवन चक्र में चार चरण होते हैं। तो इसके जो जीवन चक्र होता है उसमें चार चरण होते हैं, वो हम आगे देखेंगे। तो मेन बात यह है कि ये मिट्टी में पाया जाता है। हम इसका classification देख लेते हैं, वर्गीकरण देख लेते हैं। डोमेन है यूकैरियोटा, जाति है अमीब अमीबोजोआ, इंफ्राफाइलम है माइसिजेजोआ, वर्ग है डिक्टियोस्टेलिया, गण है डिक्टियोस्टेलिडा, परिवार है डिक्टियोस्टेलिडी, जीनस है Dictyostelium. तो इस टाइप से इसका ये classification है। एक बार और देख लेते हैं Dictyostelium का classification. Phylum डिक्टियोस्टेलियोमाइकोटा, फाइलम है डिक्टियोस्टेलियोमाइकोटा, क्लास है डिक्टियोस्टेलिया, क्लास इसकी है डिक्टियोस्टेलिया, ऑर्डर है डिक्टियोस्टेलिडा, जीनस है Dictyostelium. ठीक है, डिक्टियोस्टेलियोमाइकोटा इसका फाइलम है। तो इसका ये classification है। फाइलम है, क्लास है, ऑर्डर है, जीनस है, ये सब डिक्टियोस्टेलिया से रिलेटेड हैं। अब हम इसका structure देख लेते हैं। Dictyostelium are also known as cellular slime moulds. तो इसे स्लाइम मोल्ड्स के रूप में जाना जाता है। They are amoeba like cell that form slugs. Amoeba जैसा होता है जो कि स्लग्स बनाता है। They are uninucleate naked haploid amoeba that feeds by engulfing bacteria, जो कि एनगल्फिंग बैक्टीरिया खाते हैं उस टाइप से होते हैं। यूनिन्यूक्लिएट होते हैं जिसमें सिर्फ एक ही न्यूक्लिएट न्यूक्लियस पाया जाता है, यूनिन्यूक्लिएट है। द स्पोर बियरिंग, स्पोर लगते हैं इसमें, स्पोर्स पाए जाते हैं। Spore bearing body vary from almost microscopic heads of amoeba to the delicate relatively large many branched. इसमें ब्रांच्ड भी होती हैं, मतलब कि ये कई शाखाओं में बढ़ जाता है, बहुत मतलब मैनी ब्रांच्ड होती हैं। अब हम इसका structure देख लेते हैं। structure देख लीजिए इसका। स्पोर्स है, स्पोर्स बियरिंग होता है, स्पोर्स है, स्पोर्स पाए जाते हैं। स्टॉक सेल्स हैं जिससे स्पोर्स, जो स्पोर सेल है वहाँ से स्पोर्स निकलते हैं। फिर ये फूड बैक्टीरिया, बैक्टीरियल रहता है, मतलब ये फूड के रूप में बैक्टीरिया को लेता है। फ्री लिविंग अमीबा रिप्रोड्यूस, फिर ये जो अमीबाज रहते हैं वो फ्री, फ्री रहते हैं, फ्री रिप्रोड्यूस करते हैं, एग्रीगेशन होता है। फिर उसके बाद तो यहाँ से ये टिप्ड माउंट बनाता है, एग्रीगेशन के बाद में टिप्ड माउंट बनाता है। फिर उसके बाद में स्लग स्टेज आती है। स्लग स्टेज के बाद में स्लग माइग्रेशन होता है। स्लग माइग्रेशन के बाद में फ्रूटिंग बॉडी फॉर्मेशन होता है। फ्रूटिंग बॉडी फॉर्मेशन के बाद में ये फ्रूटिंग बॉडी बनती है। इसमें अपर कप है, स्पोर्स है, स्टाक है, लोअर कप है, बेसल डिस्क है। फिर उसके बाद में एच वाला देखिए स्पोर जर्मिनेशन होता है। स्पोर जर्मिनेशन के बाद में फीडिंग अमीबास, फिर उसके बाद में ये फिर से वही स्टेज आ जाती है स्टारवेशन, ये ए नंबर की स्टेज है। उसके बाद में बी नंबर की स्टेज आ जाती है एग्रीगेशन, फिर सी नंबर की टिप्ड माउंड, फिर स्लग, फिर स्लग माइग्रेशन, फिर फ्रूटिंग बॉडी फॉर्मेशन, फिर फ्रूटिंग बॉडी, फिर स्पोर्स, इस टाइप से ये चलता रहता है। तो structure और अच्छे से देख लीजिए, एग्रीगेशन का structure इस टाइप से होता है। फिर उसके बाद में माउंट, माउंट का structure देख लीजिए। फिर उसके बाद में थर्ड स्टेप है टिप्ड माउंट है। फिर उसके बाद में स्लग है, स्लग के बाद में ये लंबा सा structure बन जाता है लेट कल कल्मिनेंट। तो इस टाइप से इसका structure रहता है। हम reproduction देख लेते हैं इसका reproduction. तो Dictyostelium has three modes of reproduction, इसके थ्री मोड्स पाए जाते हैं reproduction के। अभी हमने एक बार और देख ही लिया था। फर्स्ट है सेक्सुअल, एसेक्सुअल, ये स्पोर्स के द्वारा होता है, और वेजिटेटिव होता है mitotic division of cellular organism, sexual reproduction है। तो dicot Dictyostelium are both haploid and diploid organism. तो इसमें हैप्लाइड एंड डिप्लॉयड दोनों टाइप, अगुणित एंड द्विगुणित दोनों टाइप के ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। Sexual cycle is initiated by the fusion of cells that are of opposite mating types, hetero heterothallic mating. तो जो सेक्सुअल साइकिल है वो फ्यूज़न के सेल्स के फ्यूज़न के द्वारा होती है। तो सेक्सुअल में तो फ्यूज़न होता ही है। तो इस टाइप से ये साइकिल्स दी हैं जिसमें सेक्सुअल साइकिल है, वेजिटेटिव साइकिल है और सोशल साइकिल है। तो ये इसमें थ्री साइकिल्स पाई जाती हैं। ये इसका reproduction होता है। तो सेक्सुअल reproduction, तो सबसे पहले हम vegetative cycle and social cycle देख लेते हैं, उसके बाद में हम सेक्सुअल साइकिल देखेंगे। तो सबसे पहले हम वेजिटेटिव साइकिल देख लेते हैं। वेजिटेटिव साइकिल में माइटोसिस डिवाइडिंग सेल होती हैं, मतलब जो माइटोसिस डिवीज़न के द्वारा जो सेल का डिवाइडेशन होता है, फिर उसके बाद में सेल बन जाती है। मतलब माइटोसिस डिवाइड डिवाइडिंग सेल होती है, फिर यहाँ पे टू सेल्स बनते हैं, फिर ये इस अलग अलग करके ये बिखर जाते हैं इस टाइप से। अब हम सोशल साइकिल देख लेते हैं। सोशल साइकिल सबसे पहले एग्रीगेशन से स्टार्ट करते हैं। एग्रीगेशन देख लीजिएगा, एक बार और मैं बता चुकी हूँ इसके बारे में। एग्रीगेशन के बाद में माउंड बनता है, माउंड स्टेज आती है, फिर यहाँ पे फिंगर लाइक structure बनता है, फिंगर लाइक structure के बाद में स्लग बनता है।
स्लग के बाद में मैक्सिकन हैट बनता है, फ्रूटिंग, उसके बाद में फ्रूटिंग बॉडी बनती है। फिर फ्रूटिंग बॉडी से स्पोर्ट स्पोर बियरिंग होती है तो इससे स्पोर्स निकलते हैं। स्पोर्ट्स के बाद में फिर से ये जैसा का तैसा साइकिल चलता रहता है। Aggregation, mound, finger, slug, Mexican hat इस टाइप। सेक्सुअल साइकिल देख लीजिए। हैप्लाइड सेल्स, जो हैप्लाइड सेल होती है, ये हैप्लाइड सेल के बाद में सेक्सुअल फ्यूज़न होता है। सेक्सुअल फ्यूज़न के बाद में स्टेज आती है कैनिबलाइजेशन ऑफ अफेक्टेड रिकॉम्बिनेशन। फिर उसके बाद में सेलुलोज बॉल फॉर्म्ड होती है, सेलुलोज की बॉल फॉर्म्ड होती है बाय विक्टिम सेल्स। फिर यहाँ पे मैक्रोसिस्ट बनती हैं। मैंने पहले भी बताया था आपको कि जो इसमें सेक्सुअल reproduction होता है वो मैक्रोसिस्ट के द्वारा होता है। फिर यहाँ पे मैक्रोसिस्ट बनते हैं, फिर यहाँ पे मैक्रोसिस्ट बनते हैं, उसके बाद में म्योसिस डिवीजन होता है, मैक्रोसिस्ट बनते हैं। फिर मैक्रोसिस्ट हेड्स होते हैं, मतलब कि मैक्रोसिस्ट जो हैं वो बाहर निकलते हैं। बाहर निकलने के बाद में फिर से वही प्रोसेस चालू हो जाती है, फिर से ये फिर से जर्मिनेट हो जाते हैं और फिर से ये बना लेते हैं। एक बार और अच्छे से देख लीजिए, ये ग्रोथ फेज़ है, इसके टू फेजेस दिखाए गए हैं। ग्रोथ फेज़ है एंड डिफरेंट फेजेस हैं ये ग्रोथ फेज़। तो इसमें स्टारवेशन, उसके बाद में एग्रीगेशन, कंप्लेंट्स सेल्स बनती हैं, उसके बाद में एग्रीगेशन स्टीम्स बनता है, फिर यहाँ पे माउंट बनता है, फिर यहाँ पे टिप्ड बनता है, फिर यहाँ पे स्लग बनता है, फिर कल्मिनेंट बनता है, फिर यहाँ पे फ्रूटिंग बॉडी बनती है जिसमें से स्पोर्स निकलते हैं, फिर से जर्मिनेशन होता है और फिर से वो प्रोसेस दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। ये इसकी साइकिल है एंड इस टाइप से इसमें reproduction होता है। तो इसके ये डिफरेंट फेजेस हैं। Cellular slime moulds, cellular slime moulds है, टू फाइला पाए जाते हैं। सेलुलर स्लाइम मोल्ड्स के टू फाइला दिए गए हैं। डिक्टियोस्टेलियोमाइकोटा, जिससे हमने अभी Dictyostelium के बारे में पढ़ा था, जो कि स्लाई प्राइमरली इन सॉइल, जो कि सॉइल में पाया जाता है। एक्रा Acrasiomycota on dead plants parts, tree bark, dung and soil. Trophic stage comprises uninucleate cells, Myxamoeba that. तो इस टाइप से इसमें reproduction होता है, इसकी साइकिल होती है, life cycle होती है। आज मैंने आपको Dictyostelium एक fungi का fungi का टॉपिक लेके आई थी। तो fungi के बारे में मैंने आपको बताया, Dictyostelium की life cycle के बारे में, उसके sexual, asexual and vegetative reproduction के बारे में मैंने आपको बताया। मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर कमेंट करें, जिससे मुझे किस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए उसके बारे में। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.